स्नैपड्रैगन एक्स एलीट वाले लैपटॉप्स अपने चैनल पे कवर कर चुके हैं एंड स्नैपड्रैगन एक्स एलीट वाले लैपटॉप्स भैया महँगे वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड से ऊपर वाला हिसाब किताब है। अब ये स्नैपड्रैगन एक्स प्लस वाला लैपटॉप है जो लेनोवो ने लॉन्च कर दिया उनकी famous Lenovo Ideapad series के अंदर। एंड जिनको समझ में नहीं आया ये एक्स एलीट और एक्स प्लस में क्या डिफरेंस है, जैसे आई सेवन राइजन सेवन या I nine Ryzen nine होते हैं ना, वो तो एलीट सीरीज हो गई स्नैपड्रैगन की तरफ़ से। और ऐसे अगर आप आई फाइव राइजन फाइव की तरफ़ अगर आप देखते हो ना तो ये एक्स प्लस है स्नैपड्रैगन के अंदर। समझ रहे हो ना, मिड रेंजर बजट वाले यूजर्स के लिए। बट ये इतना भी ज्यादा बजट में नहीं है। इस लैपटॉप की प्राइसिंग आपको 80 से 90,000 के बीच में मिल जाएगी। एंड ये काफी इंटरेस्टिंग चीजों के साथ आता है जो सारी हम इस वीडियो में कवर करेंगे। डब्बा नहीं खोल रहे हम, डब्बे बहुत खोल लिए, हमारे को डब्बे में से एक तो मिल जाएगा भैया सुंदर सा लैपटॉप और साथ में 65 वॉट का टाइप सी वाला चार्जर, मतलब ऐसा चार्जर बिल्कुल छोटा सा कहीं पे कैरी करके घूमना कोई दिक्कत नहीं है। फोन चार्ज करो, लैपटॉप चार्ज करो, कुछ भी चार्ज करो। एंड यस, ये पीडी वाला चार्जर है। तो अगर आप देखते हैं लैपटॉप को भाई तो कंप्लीट क्रोम फिनिश में हमारे को लैपटॉप मिलता है, मतलब पूरी मेटल बॉडी है, एल्यूमिनियम बिल्ड में हमारे को लैपटॉप मिलेगा। टॉप लिड फ्लेक्स आप देख सकते हो काफी कम हमारे को मिलता है। एंड यहाँ पे एक हाथ से अगर आप लिड ओपन करोगे तो मैग्नेट है इसके अंदर जो चिपक जाती है एंड आराम से लैपटॉप ओपन हो जाता है। एंड पीछे तक अगर आप लेके जाओगे तो कुछ इतना पीछे जाता है, पूरा वन एट्टी नहीं है, वन सिक्सटी, वन सिक्सटी फाइव तक मान सकते हो। एंड इंटीरियर हमारे को कुछ ऐसा मिल जाएगा, typical Lenovo IdeaPad looks and keyboard flex यहाँ पे कुछ इतना मिल जाता है जो कि ज्यादा भी नहीं है कम भी नहीं है। एंड बॉटम में लैपटॉप कुछ ऐसा यहाँ पे हमारे को मिल जाता है। और भाई ये थिन एंड लाइट कैटेगरी को टारगेट करने वाला लैपटॉप है। 1.5 केजीज इसका वेट है और अगर चार्जर भी इंक्लूड कर देते हो तो 200 ग्राम बढ़ जाता है, 1.7 केजीज तक वेट होता है, तो जोर नहीं आएगा। <laughs> और जो इसकी मैग्नेट है ना टॉप लिड वाली, वो कभी-कभी ना ज्यादा ही टाइट सी हो जाती है और मतलब कभी तो एक बारी में एक बारी में खुल जाता है, कभी दूसरा हाथ थोड़ा थोड़ा लगाने की जरूरत पड़ती है। एंड स्क्रीन वॉबल यहाँ पे हमारे को काफी कम मिलता है। ना तो तकनीकी बात है, प्रोसेसर इसके अंदर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन एक्स प्लस हमारे को मिलता है, जिसका मॉडल है X one P four two one double zero, eight cores and eighty threads वाला प्रोसेसर है यहाँ पे। एंड एक्स प्लस के अंदर भी हमारे को चार वेरिएंट्स मिलते हैं, जिसमें से ये एक है और ये बेस वाला है, तभी लैपटॉप की प्राइसिंग थोड़ी कम साइड है। आर्म चिपसेट वाले लैपटॉप थोड़े से महँगे आ रहे हैं क्योंकि नया नया चिपसेट है और आर्म बेस्ड वाला है, और आर्म बेस्ड वाला क्या है मैं पहले वाली वीडियो में बता चुका हूँ, इस वाली वीडियो में बताऊँगा, टेंशन मत लेना। और साथ में सिक्सटीन जीबी की L P D D R five X RAM मिलेगी, भाई सोल्डर्ड वाली है, अपग्रेड नहीं कर सकते। Eight four four eight mega transfer per second speed के साथ वन टीबी की जेन फोर एस एस डी मिलती है, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड अच्छी खासी आप अपने सामने देख सकते हो। एंड इस लैपटॉप में एक ही स्लॉट एस एस डी का, आप यहाँ पे रिप्लेस करके टू टीबी तक लगा सकते हो, बट यहाँ पे एक्स्ट्रा स्लॉट हमारे को नहीं मिलता। लेकिन अच्छी चीज है माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट इसके अंदर मिलता है, यानी कि आप एक्सपेंड कर पाओगे थ्रू लार्ज साइज वाले माइक्रो एसडी कार्ड जो मार्केट में मिलते हैं, जस्ट लाइक हैंडल्स। और इसके अंदर इंटीग्रेटेड एड्रीनो जीपीयू मिलता है आपके प्रोसेसर के साथ, साथ में क्वालकॉम का हेक्सागन एनपीयू मिलता है जो 45 टॉप्स की पावर के साथ आता है, यानी कि ये लैपटॉप Copilot प्लस के फायदे आपको पता होंगे, नहीं पता तो अभी बताता हूं आगे। और कनेक्टिविटी के मामले में WiFi seven and Bluetooth version 5.4, MS Office home and student life time के लिए इसके अंदर मिलता है। तो ओवरऑल एकदम पैक्ड लैपटॉप है, स्पेक्स में कोई सी दिक्कत नहीं है। एंड जिनके मन में थोड़ा सवाल आ रहा है भाई ये आर्म बेस्ड आर्म बेस्ड क्या बोल रहे हो आप, ये लैपटॉप अलग है कुछ है? नहीं, कुछ ऐसा अलग नहीं है, इसके अंदर भी विंडोज ही है। जैसे नॉर्मली हमारे को इंटेल एएमडी के लैपटॉप से विंडो मिल रही थी, बस इसके अंदर जो प्रोसेसर है वो आर्म बेस्ड है और जो इंटेल एएमडी वाले लैपटॉप है उसके अंदर एक्स एटी सिक्स आर्किटेक्चर होता है। अब ये जो आर्म बेस्ड चिपसेट होते हैं ये बहुत ज्यादा पावर एफिशिएंट होते हैं, बैटरी बैकअप बहुत तगड़ा मिलता है। जैसे मैकबुक के अंदर M one, M two, M three, M M4 नहीं मिल रहा, वो भी आर्म बेस्ड चिपसेट है, तभी मैकबुक में इतना तगड़ा Battery बैकअप मिलता है। तो वो चीज अब विंडोज में आ चुकी है, समझ गए? <laughs> बट इसके अपने अपने प्रॉज एंड कॉन्स है, जिसके बारे में परफॉर्मेंस में बात करता हूँ। एंड ये Copilot प्लस के बारे में बात कर रहा था। Copilot प्लस के अंदर हमारे को काफी सारे फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि लाइव कैप्शंस आप देख सकते हो, कोई भी दूसरी लैंग्वेज का कंटेंट देख रहे हो आपके सामने कैप्शंस आ जाएंगे सिस्टम पे। ऑटोमेटिक सुपर रेजोल्यूशन मिल जाएगा, जैसे DLSS, XeSS, FSR वगैरह होता है। सेम ये Copilot प्लस में फीचर मिलता है जो गेमिंग में आपको बेनिफिट देगा। गेमिंग का भी कुछ कैच है जो आगे बताता हूँ आपको। और पेंट ऐप में को क्रिएटर फंक्शन मिल जाएगा, जिसके अंदर आप कुछ भी बनाते हो और वो एकदम से बढ़िया इमेज में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। साथ में विंडोज के स्टूडियो इफेक्ट्स यहाँ पे मिल जाते हैं, रीस्टाइलिंग के फीचर्स हो गए फोटोज ऐप के अंदर, और एक इनका रिकॉल फीचर भी आप अपने लैपटॉप पे कब क्या कैसे कर रहे हो वो आपको ढूंढना हो तो उसका सारा का सारा डेटा अंदर स्टोर रखता है, जिसपे थोड़ा सा प्राइवेसी इशू के ऊपर विवाद हो गया था, उसके ऊपर काम चल रहा है, बट यस वो भी रोल आउट होगा। ये Copilot प्लस सर्टिफाइड है, बट Copilot प्लस वाले जितने फीचर्स आपको बताए वो लैपटॉप में आउट ऑफ द बॉक्स नहीं मिलेंगे, अभी अपडेट रोल आउट होगा। तो जब वो अपडेट रोल आउट होगा तो इस लैपटॉप में वो आपको सारी चीजें मिलेंगी बिकॉज ऑफ 45 टॉप्स का एनपीयू। अब कर लेते हैं परफॉर्मेंस की बातें। बेंचमार्क पे नजर डालो आप, सिनेमैच 2024 का number and Cinebench 2024 battery and charging दोनों पे टेस्ट करके देखा था, थोड़ा सा डिफरेंस आता है। और ये रहा सिनेमैच R23 का बेंचमार्क आपके सामने, ये रहा, जिसके अंदर मल्टी कोर स्कोर ठीक ठाक है और सिंगल कोर हमारे को ठीक ठाक साइड ही मिलता है। एंड उसके बाद सिनेमैच R23 battery पे भी हमने निकाला था तो ज्यादा डिफरेंस नहीं आता, जैसे हमारे को x86 लैपटॉप्स के अंदर मिलता है ना कि भैया एकदम Battery पे तो बहुत ज्यादा वाटेज पुश हो रही है और एकदम चार्जिंग पे बिल्कुल नीचे, तो वो आर्म बेस्ड चिपसेट वाले लैपटॉप में वो चीज नहीं होती। फिर गीकबेंच का एआई वाला बेंचमार्क आप देख सकते हो, गीकबेंच 6 का बेंचमार्क गिरा, नंबर अच्छे खासे निकाल के दे रहा है। गीकबेंच 6 का ओपन सीएल स्कोर जो हमने Battery और चार्जिंग दोनों पे करके देखा, ये बेसिकली जीपीयू के लिए होता है एंड यहाँ पे आप देख सकते हो नंबर्स में ज्यादा डिफरेंस नहीं है। फिर निकाला क्रॉस मार्क का बेंचमार्क जो कंपैरिजन के लिए काफी काम आ जाता है। एंड पीजेड बेंचमार्क हमने किया जो सिर्फ फोटोशॉप का चला इसके अंदर, जिसके अंदर हमारा स्कोर 5500 प्लस निकल गया, यानी कि फोटोशॉप आप कैसा भी यूज कर सकते हो, बड़ी बड़ी पीएचडीज खोल सकते हो, अच्छी परफॉर्मेंस हमारे को देगा। लेकिन प्रीमियर प्रो और डाविंची का नहीं चला। डाविंची का वैसे आर्म बेस के लिए ऑफिशियल सपोर्ट आ चुका है, बट लेकिन प्रीमियर प्रो का भी सपोर्ट नहीं आया, तो यहाँ पे बेंचमार्क भी नहीं चल रहा अभी परफॉर्मेंस टेस्ट करने के लिए। वैसे आप प्रीमियर प्रो चला सकते हो लेकिन वो फुल पोटेंशियल पे नहीं चलेगा बिकॉज वो प्रिज्म एमुलेटर के थ्रू चलता है। प्रिज्म एमुलेटर को चलाने की जरूरत नहीं है, वो लैपटॉप में इनबिल्ट होता है बेसिकली आर्म बेस वाली विंडोज के अंदर, जिसमें आप विंडोज वाली एप्लीकेशन इसके अंदर चला पाओगे। लेकिन जब नेटिव सपोर्ट आएगा ना तब जाके चीजें बहुत बढ़िया तरीके से पता चलेंगी, उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, जिससे हम भी अपने थोड़े प्रॉपर वर्ड्स आपके साथ शेयर कर पाएंगे। <laughs> बाकी वीडियो एडिटिंग के लिए हम जैसे फिल्मोरा यूज करते हैं तो हमने इसके अंदर फिल्मोरा चला के देखा और यहाँ पे आप देख सकते हो जीपीयू एक्सेलरेशन डिसेबल्ड दिखा रहा है, यानी कि जीपीयू नहीं चल रहा बिकॉज ये भी नेटिव सपोर्ट वाला नहीं है। बट इसके अंदर हमने एडिटिंग वगैरह करके देखी, यहाँ पे दो तीन लेयर वाली 4K एडिटिंग एंड 1080p वाली अच्छी खासी इसके ऊपर आराम से हो जाती है। बट स्टिल अभी भी ये एक्चुअल परफॉर्मेंस नहीं है। एक्चुअल परफॉर्मेंस तब निकल आएगी जब नेटिव ऐप्स इसके ऊपर रोल आउट होनी शुरू होंगी। सेम ये चीज मैकबुक के साथ भी हुई थी। मैकबुक में इनिशियली सब कुछ नहीं चल रहा था जब M1 लॉन्च हुई थी इनकी, फिर धीरे धीरे करते करते अब इतनी सारी एप्लीकेशंस आ चुकी है, यूजर्स बढ़ चुके हैं, तो वो चीज फिर अब आप बढ़िया तरीके से यूज भी कर रहे हो। कहते ना भैया मैकबुक में एकदम बढ़िया मक्खन एक्सपीरियंस मिल रहा है, वो सब आर्म बेस्ड चिपसेट पे मिलता है, काफी कम पावर ड्रॉ होते हुए Battery पे वो सारी चीजों का बेनिफिट मिलता है। और जीपीयू टेस्ट करने के लिए ब्लेंडर का रेंडर निकाला था यहाँ पे बीएमडब्ल्यू वाला, यहाँ पे 5 मिनट्स 50 सेकंड्स के आसपास टाइम लगा था, तो यहाँ पे आपको ठीक ठाक जीपीयू पावर भी मिल जाती है। और हाँ, अगर आप म्यूजिक प्रोडक्शन वाला टास्क कर रहे हो वो भी कर सकते हो, कोडिंग वगैरह के लिए लैपटॉप लेने के लिए सोच रहे हो वो सारे काम भी आप इसके ऊपर कर पाओगे। हाँ, लेकिन जीपीयू इंटेंसिव टास्क के लिए मैं डेफिनेटली हमेशा PC बिल्ड या फिर गेमिंग लैपटॉप रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि उसके अंदर भाई जैसे आफ्टर इफेक्ट्स चलाना है, रेंडरिंग वाले टास्क करने हैं, मॉडलिंग करनी है, आर्किटेक्चरल काम करने हैं या इवन गेम डेवलपमेंट करना है, तो उसके अंदर आपको डेडिकेटेड जीपीयू चाहिए होता है। इसके अंदर डेडिकेटेड जीपीयू नहीं है। हाँ, जीपीयू की बात चल रही है, Game Test की अगर बात करते हैं तो उसके अंदर हमने बहुत सारे गेम्स टेस्ट किए, जैसे हमने जीटीए 5 चलाया, भाई चला ही नहीं, एक बार ऑन हुआ बंद हो गया क्योंकि नेटिव सपोर्ट नहीं है। उसके बाद वैलोरेंट, एल्डन रिंग और वॉरजोन वगैरह चलाया, उसके अंदर एंटी चीट होता है तो डेफिनेटली वो दूसरे ओएस पे किसी इम्यूलेटर के थ्रू तो वैसे ही नहीं चल सकते। और सीएसगो चलाया था, वो चला और उसके बाद क्रैश हो गया, चला ही नहीं, मतलब सिर्फ साइबरपंक चला, उसके अंदर भी 1080p resolution, lowest possible settings, FSR लगाने के बाद भी 20 एफपीएस के आसपास दे रहा था। तो अगर आप स्नैपड्रैगन वाले लैपटॉप गेमिंग के लिए सोच रहे हो आज की डेट में, तो मैं कहूंगा नहीं, अभी आपके आर्म बेस्ड चिपसेट पे गेम्स रोल आउट नहीं हुए हैं। हाँ होंगे, और जब गेम्स रोल आउट होंगे तो बहुत एफिशिएंटली परफॉर्म करेंगे, आप Battery पे गेमिंग कर पाओगे, बट अभी गेमिंग का सच कोई सीन नहीं है इन लैपटॉप्स के ऊपर। एंड यस, अगर रियल लाइफ परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो मल्टीटास्किंग भाई कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको ऑफिस वाले काम करने हैं, बहुत सारी ऐप साइड बाय साइड चलानी है, कंटेंट कंजम्पशन के लिए आप ये लैपटॉप यूज करते हो तो इन सब चीजों में कोई दिक्कत नहीं आएगी। साथ में आएगा बहुत ही बढ़िया Battery बैकअप। यस, Battery की बात यहाँ पे कर लेते हैं, 57 वाट आवर की Battery है इसके अंदर। आप कहोगे भैया नंबर तो कम लग रहा, लेकिन पावर एफिशिएंट प्रोसेसर है ना, यहाँ पे बेसिक यूसेज में 50% स्क्रीन ब्राइटनेस के साथ Speakers हम लैपटॉप के यूज कर रहे थे, कोई भी हेडफोन ईयरफोन्स का हमने यूज नहीं करा, जिसके अंदर ब्राउजिंग, यूट्यूब, अलग अलग एप्लीकेशन चलाना, बहुत सारे बेसिक टास्क करने के बाद 12 टू 14 आवर्स का बैकअप ये निकाल के देके गया, जो कि काफी अच्छी चीज है। एंड आइडल ड्रॉप पूछते हैं लोग कि भैया जैसे लैपटॉप चल रहा है, इसको हमने डायरेक्टली यहाँ पे बंद कर दिया, तो क्या इसके अंदर Battery ड्रॉप होगा? भाई यहाँ पे 15 घंटे के आइडल स्लीप पे हमारे को 4 से 5% का Battery का ड्रॉप मिला इस वाले लैपटॉप के अंदर, जो कि ज्यादा नहीं है। यानी कि आप आराम से कोई टर्न ऑफ वर्न ऑफ करने की जरूरत नहीं है, अपना उठा के चलो, कोई दिक्कत नहीं है। <laughs> और हाँ, अगर आप हाई एंड टास्क करोगे, फोटोशॉप चलाते हो, कोई एडिटिंग वाला काम करते हो, कोई भी हैवी यूसेज वाली ऐप चलाओगे तो 3 से 4 घंटे का बैकअप आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इसके ऊपर। एंड ये भी ऐप्स टू ऐप्स वेरी करेगा, जब बाद में हमारी ऑफिशियल ऐप्स रोल आउट हो जाएंगे, विंडोज के अपडेट्स आ जाएंगे, तो बहुत सारी चीजें ऊपर नीचे होंगी। अभी एक्चुअल नंबर्स बताना बहुत ही मुश्किल है हमारे लिए। Now talking about छेद, सॉरी I mean Ports, यहाँ पे राइट साइड में हमारे को दो USB 3.2 Gen 1 type A port मिल जाएंगे एंड एक माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट मिल जाएगा। हमने 1 टीबी चलाया था, आराम से चल रहा था। एंड लेफ्ट साइड हमारे को दो टाइप सी पोर्ट मिलते हैं, एक चार्जिंग वाला हो गया, उसके बाद एक राइट साइड में हो गया एचडीएमआई पोर्ट के, जो दोनों 3.2 जेन 2 वाले हैं। पीडी को सपोर्ट करते हैं, 65 वॉट का अडाप्टर आते हैं इसके साथ, किसी भी पोर्ट में आप लगा सकते हो। साथ में Display आउटपुट आप ले सकते हो, डीपी 1.4 को सपोर्ट करते हैं और फास्ट स्पीड डेटा ट्रांसफर को भी सपोर्ट करते हैं। और एचडीएमआई 2.0 वाला पोर्ट यहाँ पे हमारे को मिलता है, मैक्सिमम 4K 60 hertz का आउटपुट मिल जाएगा और एक हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो। तो थिन एंड लाइट मशीन होते हुए भी Ports के मामले में ऐसा मेरे को कोई कमी लगी नहीं। और यहाँ पे हमारे को मीडियम साइज Keyboard मिल जाता है, सिंगल कलर बैकलिट Keyboard है एंड Keyboard की टाइपिंग फील अच्छी है, जैसे मतलब आइडिया पैड सीरीज की होती है जो उनकी थिन एंड लाइट सीरीज होती है। एंड यहाँ पे F N plus space bar से आप इसकी Keyboard की लाइट कंट्रोल कर सकते हो, 3 लेवल्स ऑफ ब्राइटनेस हमारे को मिल जाता है। Trackpad अच्छा है, फुली क्लिकेबल वाला है यहाँ पे Trackpad एंड मल्टी जेस्चर को सपोर्ट करता है यहाँ पे, और चलाने में भी स्मूथ, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पे हमारे को एक फिजिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है, जो कि अच्छा खासा फास्ट काम करता है, आपको एकदम उंगली लगा के लॉग इन करो भाई साहब। <laughs> देन आ जाती है भाई Display, जिसके अंदर मेरी शिकायत है लेनोवो से अभी भी। भाई यहाँ पे 1200p वाली Display मिलती है 14 इंचेस की आईपीएस पैनल है 16 रेशियो 10 वाली Display है। कलर गैमेट अच्छा मिलता है, जैसे कि 100% आरजीबी है। बाकी कलर गैमेट वैल्यूज भी आप देख सकते हो। ब्राइटनेस अच्छी है 342 यूनिट्स तक की ब्राइटनेस गई हमारी टेस्टिंग के अंदर। एंड व्यूइंग एंगल्स वगैरह अच्छे मिल जाते हैं Display के कलर्स वगैरह अच्छे हैं कंटेंट वगैरह आप देखोगे कोई ऐसा दिक्कत नहीं आएगी। चाहे बेसिक टास्क कर लो, चाहे कोई मूवी वगैरह देख लो या फोटोशॉप चलाते हो तो कोई कलर ग्रेडिंग वगैरह करनी हो। अब आप कहोगे भैया फिर कमी कहाँ रह गई? कमी रह गई भैया रिफ्रेश रेट के अंदर। यहाँ पे सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। ट्वेंटी ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। ट्वेंटी आने वाला है एंड उसके स्टैंडर्ड्स के हिसाब से भाई 90 हर्ट्ज कम से कम, वैसे 120 हर्ट्ज मिनिमम हो जाना चाहिए और अडेप्टिव रिफ्रेश रेट बहुत सारी चीजें आ चुकी है। ये इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से मेरे हिसाब से ड्रॉबैक है। बाकी आपका क्या मानना है कि भैया आपके लिए हाई रिफ्रेश रेट मैटर करता है? वैसे ऑफिस वाले यूजर्स के लिए नहीं करेगा, जिन यूजर्स को लैपटॉप टारगेट करता है उनके लिए नहीं करेगा। बट होता है ना फोन हम 120 वाले हो चुके हैं, 90 वाले हो चुके हैं, उसके बाद हम सारे डिवाइसेस टेस्ट करते हैं, हाई रिफ्रेश रेट स्क्रीन होती है, उसके बाद जब चलाते हैं ना यार वो बात नहीं आ रही है। <laughs> बाकी हाँ कोई भी एचडीआर का सपोर्ट नहीं है एंड कोई भी एक्स्ट्रा कोई सर्टिफिकेशंस वगैरह नहीं है, जैसे डॉल्बी विजन वगैरह होता है ना, टीयूवी राइनलैंड वगैरह, वो सब नहीं है।
एंड ये कुछ ऐसा इसका Webcam Test है और माइक भी लैपटॉप का यूज हो रहा है। टेन एटी वाला Webcam यहाँ पे हमारे को मिलता है। कलर्स वगैरह ठीक है, मतलब डिस्टॉर्शन वगैरह कुछ नहीं है, मैनेज कर लेता है। बाकी क्वालिटी माइक की Webcam की कैसी लगी मेरे को कमेंट करके बताओ। कमेंट कर दिया करो, पढ़ता हूँ यार मैं, क्या बात कर रहे हो तुम।
और यहाँ पे हमारे को स्टूडियो इफेक्ट्स मिल जाते हैं और एक्स्ट्रा स्टूडियो इफेक्ट्स मिलते हैं, जैसे ऑटोमेटिक फ्रेमिंग तुम्हें पता ही है, पोर्ट्रेट लाइट यहाँ पे मिल जाएगा जिससे लाइटिंग वगैरह एडजस्ट हो जाती है, स्टैंडर्ड और टेलीप्रॉम्प्टर दो मोड्स मिलते हैं, इसमें आईज थोड़ी सी एडजस्ट हो जाती है, अभी इधर उधर देख रहे हो तो। बैकग्राउंड इफेक्ट आप लगा सकते हो, portrait blur and standard blur, और साथ में क्रिएटिव फिल्टर्स भैया, जैसे भैया इलस्ट्रेटेड में आप पेंट वेंट वाले इफेक्ट आ जाते हैं, फिर वाटर कलर वाले इफेक्ट आ जाते हैं, एनिमेटेड इफेक्ट लगा सकते हो, ओहो क्या बढ़िया लग रहा है। तो आपको अपनी मीटिंग में, लाइव स्ट्रीमिंग में कहीं पर भी यूज करना हो तो मजे ले सकते हो लोगों के साथ और आपके लिए भी बेनिफिशियल है। Speakers ओके ही हैं बिल्कुल, मतलब टॉप फायरिंग वाले स्पीकर मिलते हैं तो हैं, यहाँ पे Keyboard के लेफ्ट राइट साइड में Speakers दे रखे हैं, लेकिन जो आवाज है वो बहुत ही ओकेश, मतलब डिसेंट साइड मिलेगी आपको, ज्यादा लाउड नहीं है। एक बंदे के हिसाब से स्पीकर है, कुछ ऐसा आप कंटेंट वगैरह कंज्यूम करना चाहते हो Speakers पे तो वो एंजॉयबल एक्सपीरियंस आपको नहीं मिलेगा। बाकी हाँ डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है, कोई भी डिवाइस आप कनेक्ट करते हो एक्सटर्नल स्पीकर या हेडफोन वगैरह जिसके अंदर आपको ज्यादा चैनल्स का सपोर्ट चाहिए, डॉल्बी एटमॉस का सर्टिफिकेशन है तो वहां पे फायदा देगा। डॉल्बी एक्सेस की ऐप मिलता है, इसके अंदर आप अपने कस्टमाइजेशन वगैरह कर सकते हो अकॉर्डिंग टू your content. तो देखो ये था इसका पूरा review Lenovo Ideapad Slim 5X Snapdragon X plus processor के साथ, जो कि थोड़े कम बजट में आने शुरू हो चुके हैं, ज्यादा भी कम बजट नहीं है, ऑब्वियस सी बात है। एंड ये लैपटॉप्स उन लोगों को टारगेट करता है जो स्टूडेंट्स हैं, जिनको भाई Battery बैकअप बहुत ज्यादा चाहिए, ट्रैवल बहुत ज्यादा करते हैं, वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, मल्टीटास्किंग करनी है, ऑफिस वाले काम करने हैं, अभी के हिसाब से बता रहा हूं। एंड उनको भी अगर ज्यादा Battery बैकअप चाहिए तो वो है। एडिटर्स वगैरह अगर देख रहे हैं, क्रिएटर्स वगैरह लोग देख रहे हैं ऐसा लैपटॉप, तो मैं कहूंगा अभी आप होल्ड रख सकते हो, बिकॉज अभी इतने नेटिव एप्लीकेशन ही नहीं आई तो आपके किसी काम का नहीं रहेगा। फोटोशॉप आप चला सकते हो, उसके अलावा बाकी ऐप्स तो भाई इम्यूलेटर के थ्रू चल रही हैं। और ऊपर से एनपीयू 45 टॉप्स का मिलता है, यानी कि अच्छे खासे आपके एआई वाले टास्क के अच्छे खासे हैंडल कर लेगा लैपटॉप। बाकी एक चीज मैं कह सकता हूं भाई, आर्म बेस्ड विंडोज लैपटॉप का फ्यूचर बहुत ज्यादा ब्राइट है और आने वाले टाइम में जिनको भैया मैकबुक नहीं लेनी है एंड बेटर Battery बैकअप वाले विंडोज लैपटॉप लेने हैं तो ये लैपटॉप अच्छी खासी चॉइस हो सकते हैं। बाकी अभी कुछ कंपैरिजन वगैरह तो बनता नहीं है, बिकॉज अभी इस प्राइस पॉइंट की रेंज में और डिवाइसेस टेस्ट करने बनते हैं, प्लस एप्लीकेशंस टेस्ट करनी बनती है जो अभी रोल आउट नहीं हुई है। तो बहुत सारी चीजें हैं, थोड़ा वेट करो, अभी 2025 में तहलका होने वाला लैपटॉप मार्केट के अंदर बहुत सारी चीजें होने वाली है। एंड अगर पसंद आई वीडियो तो भैया लाइक मारो। एंड यस, अगर ये लैपटॉप चेकआउट करना हो, स्क्रीन पे आ रहा होगा प्रोडक्ट टैग कर रखा होगा मैंने, वहां पे क्लिक करके चेकआउट कर सकते हो फ्लिपकार्ट पे। बाकी सब्सक्राइब, बेल आइकन पे ऑल, और मजा आ रहा है भाई साहब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय।